नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Allen Academy पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं ऑयल इंडिया में निकली हुई वैकेंसी के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर्स के लिए अच्छी खासी वैकेंसीज हैं यहाँ पे। तो अप्लाई कैसे करना है और क्या एग्जाम का पैटर्न होने वाला है, कौन-कौन सी ब्रांचेस, क्या क्वालिफिकेशन मांगी है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और एक दो प्राइवेट सेक्टर में भी अलग से जो वैकेंसीज हैं वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। ऑयल इंडिया में जो वैकेंसी है वो तो हम वन बाय वन सारी चीज़ें देखेंगे, लेकिन जैसे होता क्या है प्राइवेट सेक्टर में जैसे जो बीटेक वाले होते हैं और डिप्लोमा वाले, आईटीआई वाले, उनके लिए भी मैं जॉब बताता रहता हूँ कि देखो हर किसी की जॉब ऑयल इंडिया में नहीं लगने वाली, कुछ लोगों को प्राइवेट सेक्टर में भी नौकरी करनी पड़ेगी। तो मुझसे कहते हैं कि सर बता दिया करो अगर किसी आपकी जानकारी में कहीं वैकेंसी है, हम फ्रेशर हैं, तो भाई देखो उसके लिए भी यहाँ पे है। जीटी पोस्ट होती है ना, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग वाली पोस्ट, उसके लिए भी है। तो चलो पहले वही देख लेते हैं, उसके बाद मैं तुमको ऑयल इंडिया वाला दिखा दूंगा। और मुझे कमेंट सेक्शन में अपना क्वालिफिकेशन ज़रूर बता दिया करो यार, तुम लोगों की क्वालिफिकेशन क्या है, तुम लोगों की ब्रांच कौन सी है, ये सारी चीज़ें मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बता दोगे तो मैं कोशिश करूँगा कि तुम लोगों के लिए ही वीडियो बनाऊँ। जो ब्रांच ज़्यादा ये वीडियो देख रही है या मेरे सब्सक्राइबर जो हैं, जो लोग व्यूज़ दे रहे हैं, तो कौन सी ब्रांच है, क्या क्वालिफिकेशन है, ये सारी चीज़ें मुझे अगर कमेंट सेक्शन में बता दोगे तो मैं उन्हीं के ऊपर ही वीडियो बनाऊंगा ना अगली बार से। तो ये चीज़ें मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैंने पीछे काफ़ी वैकेंसीज बताई हैं फ्रेशर के लिए और आने वाले टाइम में बहुत सारी वैकेंसीज मैं फ्रेशर के लिए बताता रहूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब चलो देख लो जो फ्रेशर्स के लिए जीटी की जो पोस्ट है उसको देखो, उसके बाद हम ऑयल इंडिया की जो वैकेंसी है उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे J M V L P S limited करके एक कंपनी है, जहाँ पे graduate engineer training B tech वाले अप्लाई कर सकते हैं, बी वाले अप्लाई कर सकते हैं, electrical branch only female candidates apply कर सकती हैं, जिसकी सैलरी होगी तेरह हज़ार से सोलह हज़ार पर मंथ। जॉब लोकेशन है नोएडा। नीचे आपको मेल आईडी दी हुई है, तो अपना रिज्यूमे बढ़िया सा बना के और उसको मेल कर दो इस दी हुई मेल आईडी पे। लड़कियां अगर मान लो कोई लड़के वीडियो देख रहे हैं तो अपने कोई फ्रेंड एंड हो उनको ये वीडियो शेयर कर देना, उनको बता देना। नेक्स्ट आपका है अकाउंट एग्जीक्यूटिव, ये बैंगलोर की जॉब है, मुझे पास आई थी तो मैंने सोचा लाओ बता देते हैं। फ्रेशर्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, तो फ्रेशर्स के लिए है ज़ीरो से एक साल और नंबर ऑफ पोजीशंस दो हैं। अकाउंट एग्जीक्यूटिव की जॉब है, अगर बीकॉम का रखा है, एमकॉम का रखा है तो यहाँ पे ज्वाइन कर लो। सैलरी अच्छी मिलेगी, कम से कम तीस पैंतीस हज़ार रुपये मिलेगी। बैंगलोर की जॉब है, तीस पैंतीस चालीस हज़ार रुपये से ही स्टार्टिंग होगी, क्योंकि बैंगलोर में बहुत अच्छा सैलरी पैकेज मिलता है। ठीक है, ये है आपका टाटा में हायरिंग चल रही है। एक से छः साल का एक्सपीरियंस मांगा है, C N C machining, surface finishing, tool grip, injection moulding. Operator चाहिए इनको। यहाँ पे देखो बार कोड दिया हुआ है, बार कोड स्कैन करके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स में बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, अगर एक साल का भी एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलो वापस चलते हैं ऑयल इंडिया के ऊपर और डिस्कस करते हैं ऑयल इंडिया की वैकेंसी। तो अब हम बात करते हैं ऑयल इंडिया में निकली हुई वैकेंसी के बारे में। अब यहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, आप जब लिंक पे आप क्लिक करोगे तो डायरेक्ट जो पेज है वहाँ पे ओपन हो जाएगा और उसके बाद हम नोटिफिकेशन डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं इनके पेज पे और खोलते हैं नोटिफिकेशन को।
तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका official notification, official notification Oil India Limited की तरफ से है। यहाँ पे आज ही यानी अट्ठाईस तारीख को निकला जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अब यहाँ पे बात की जाए तो देखो यहाँ पे टेन प्लस टू वालों के लिए है ये जॉब, फिर उसके बाद आपके बीएससी वालों के लिए ये जॉब है, फिर आपके डिप्लोमा वालों के लिए और civil engineering डिप्लोमा वालों के लिए ये है। तो ये सारी जॉब वैकेंसीज हैं, वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे अप्लाई कौन कर सकता है? आसाम और अरुणाचल प्रदेश वाले जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। टेन प्लस टू के लिए पंद्रह वैकेंसी है, बीएससी वालों के लिए बीस वैकेंसी है और डिप्लोमा वालों के लिए चार वैकेंसीज हैं। यही सारी वैकेंसीज हैं, आप नोटिफिकेशन देख सकते हो, रीड कर सकते हो। सीबीटी एग्जाम होगा, दो सौ रुपये इनका। देखो यहाँ पे सीबीटी एग्जाम के बारे में बता दिया गया है। अगर आप जनरल या ओबीसी कैटे ये कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो दो सौ रुपये की फ़ीस आपको देनी पड़ेगी और इसको आप अप्लाई कर दो। अप्लाई करने के बाद यहाँ पे आपकी परमानेंट जॉब लग जाएगी। पूरा नोटिफिकेशन आप एक बार रीड कर लेना। और अगर आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो, आसाम या अरुणाचल प्रदेश से नहीं हो, तो उनको ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिएगा जो आसाम और अरुणाचल प्रदेश से हैं। मुझे अपनी क्वालिफिकेशन एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, जिससे कि मैं आपके लिए भी जो वीडियो है वो बना सकूँ। ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you very much and have a nice day.